भक्तों का जन सैलाब उमड़ा है। दर्शन को आने वाले श्रद्धालुओं का जत्था अनवरत जारी है। तीन हजार श्रद्धालुओं को Ayodhya लेकर ट्रेनें पहुंची हैं। दो आस्था स्पेशल ट्रेनों का जोरदार स्वागत हुआ है। ढोल नगाड़े के साथ जय Shri Ram का उद्घोष किया है। श्रद्धालुओं का पुष्प वर्षा से स्वागत किया गया है। सरयू स्नान के बाद रामलला का दर्शन पूजन किया गया है। तो रामलला की Pran Prathistha के बाद से ही Ayodhya में रामलला के दर्शन के लिए बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं। वहीं ढोल नगाड़े के साथ जय Shri Ram का उद्घोष किया गया। श्रद्धालुओं का पुष्प वर्षा से स्वागत किया गया। सरयू स्नान के बाद रामलला का दर्शन पूजन किया। रामलला की Pran Prathistha के बाद श्रद्धालुओं का जनसैलाब लगातार देखने को मिल रही मिल रहा है। और देखिए, तीन हजार श्रद्धालुओं को लेकर ट्रेनें Ayodhya पहुंची हैं और इन श्रद्धालुओं का भव्य स्वागत किया गया है। ढोल नगाड़े के साथ जय Shri Ram का उद्घोष किया गया है। तो Ram Mandir में तैयार किए जाएंगे तीन अलग द्वार। Ayodhya से ये खबर है जहां तीन अलग द्वार तैयार किए जाएंगे। वी I P व वी वी I P दर्शनार्थियों के लिए खास तैयारियां की जा रही हैं। आम श्रद्धालुओं की आवाजाही में व्यवधान नहीं होगा, इसको लेकर ये तैयारी की जा रही है। प्रवेश व निकासी की व्यवस्था करने पर सहमति बनी है। गेट नंबर दस व ग्यारह के साथ अन्य वी I P gate का उपयोग होगा। तो Ram Mandir में तीन अलग द्वार तैयार किए जाएंगे ताकि किसी को भी किसी तरह की परेशानी का सामना ना करना पड़े। वी I P व वी वी I P दर्शनार्थियों के लिए खास इंतजाम किए जा रहे हैं। आम श्रद्धालुओं की आवाजाही में व्यवधान नहीं होगा, जहां प्रवेश व निकासी की व्यवस्था करने पर सहमति बनी है। गेट नंबर दस व ग्यारह के साथ अन्य वी I P gate का उपयोग होगा। तो भक्तों के जनसैलाब को देखते हुए तमाम तरह की तैयारियां की जा रही हैं। वहीं तीन अलग द्वार बनाए जाएंगे। आम श्रद्धालुओं की आवाजाही में कोई व्यवधान नहीं होगा। और इस खबर पर अधिक जानकारी के साथ संजय हमसे जुड़ चुके हैं Ayodhya से। संजय, देखिए, Pran Prathistha के बाद से ही श्रद्धालुओं का तांता लगा हुआ है Ayodhya में। किस तरह की खास तैयारियां की गई हैं कि वो वी I P और अन्य आम लोगों को किसी तरह की परेशानियां ना हो?
हाँ बिल्कुल मयूरी, क्योंकि बाईस तारीख को Pran Prathistha हुई थी और उसके बाद तेईस तारीख से जिस तरीके से जो भक्तों का जमावड़ा है वो लगातार लगा हुआ है। मैं चाहूँगा कैमरा पर्सन से दिखाने का प्रयास करें कि जो पूरे देश से जत्थे के जत्थे के रूप में लोग यहाँ पर आ रहे हैं और बड़ी संख्या की बड़ी तादाद में यहाँ पर संख्या पर जो भक्त हैं वो पहुँच रहे हैं। चाहे राजस्थान की बात करें, मध्य प्रदेश की बात करें, UTTAR PRADESH के कोने कोने से बात करें, साउथ इंडिया के तमाम जो प्रदेश है वहां से सबसे बड़ी जो भक्त हैं वो बिना किसी बुलावे के वो सीधे तौर पर यहाँ पर पहुंच रहे हैं। तो ऐसे में अब वी वी I P movement भी बढ़ने वाला है। इकतीस तारीख को कहा जा रहा है कि त्रिपुरा का जो कैबिनेट है सरकार की वो यहाँ पर पहुंचेगी। एक तारीख को यूपी गवर्नमेंट के जो सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि एक तारीख को यूपी गवर्नमेंट अपने सभी जो मुख्यमंत्री हैं Yogi Adityanath अपने सभी मंत्रियों के साथ रामलला के दर्शन करने पहुंचेंगे। तो इसी तरीके से चार तारीख तक वी आई पी मूवमेंट बढ़ा है और पूरे फरवरी में तमाम जो वी आई पी मूवमेंट है वो बने रहेंगे। तो ऐसे में कल सी एम Yogi Adityanath खुद रामलला के दर्शन करने पहुंचे थे, हनुमानगढ़ी के दर्शन की और बैठक की, और बैठक में सीधे तौर पर यह फैसला लिया गया है कि आम लोगों के जो दर्शन करने में किसी प्रकार की विघ्न बाधा न उत्पन्न हो, उसके लिए जो आम रास्ते बनाए गए हैं रामपथ, उससे उनके दर्शन होते रहेंगे। लेकिन जो वी वी I P जो आएंगे उनके लिए अलग से तीन द्वार बनाने की व्यवस्थाएं की जा रही हैं, जिसमें ग्यारह और बारह नंबर गेट को उनके लिए खोला जाएगा, जिससे कि जो सरकार तमाम स्टेट की गवर्नमेंट्स हैं वो आएँ और सीधे तौर पर दर्शन कर सके, जिससे कि जो रामलला के भक्त हैं जो बड़ी संख्या में हैं उनको कहीं कोई विघ्न बाधा न उत्पन्न हो। सबसे बड़ी बात यह है कि मैं बताऊं, सात दिन में बीस लाख से ज़्यादा, बीस लाख पचास हज़ार से भी ज़्यादा जो भक्त हैं वो दर्शन कर चुके हैं। ये रिकॉर्ड है लगा। और अगर कल की बात करें तो मंडे था, मंडे को एक लाख पचहत्तर हज़ार से भी ज़्यादा भक्तों ने रामलला के दर्शन किए हुए हैं। तो दर्शन की जो क्रमवार ये कह सकते हैं कि जो जत्थे हैं वो लगातार आ रहे हैं और रामलला के दर्शन कर रहे हैं।
हम्म
जी मयूरी।
संजय, जिस तरह से बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंच रहे हैं और आप बता रहे हैं कि तमाम व्यवस्थाएं की गई हैं ताकि किसी को भी किसी तरह की परेशानी ना हो, श्रद्धालुओं का क्या कुछ कहना है तैयारियों को लेकर, व्यवस्थाओं को लेकर?
बिल्कुल, तमाम बार मैं श्रद्धालुओं से बहुत बात की है। श्रद्धालु एकदम तरीके से संतुष्ट हैं, पूरी तरीके से संतुष्ट हैं, क्योंकि हर जगह पे उनके सुविधाओं की व्यवस्था की गई है। जगह जगह पर पानी के स्टॉल लगाए गए हैं, जो मिनरल वाटर्स की छोटी बॉटलें दी जा रही हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। उनको किसी भी प्रकार की कोई असुविधा ना हो। जगह जगह पर भंडारे लगे हुए हैं, जगह जगह पर टी स्टॉल्स लगे हुए हैं, नाश्ते की व्यवस्थाएँ की गई हैं भंडारों के जरिए। तमाम प्रदेशों के तमाम जो एन जी ओज हैं, मठ हैं, वहाँ के भंडारे लगे हुए हैं। तो खाते पीते रामधुन की गाते हुए भक्त पूरी तरीके से यहाँ पर पहुंच रहे हैं। बस एक ही छोटी सी परेशानी यही है कि बाईपास से लेकर के और रामपथ तक जो साधन है वो नहीं चल सकते, और उसके पीछे बड़ा कारण है कि बड़ी संख्या में जो लोग यहाँ पर पहुंच रहे हैं और अगर साधनों को का आवागमन किया गया तो फिर रामपथ में चलना मुश्किल हो जाएगा। तो इसी वजह से साधन प्रतिबंधित है, नो व्हीकल जोन के रूप में तब्दील किया गया। तो ऐसे में कई किलोमीटर पैदल जरूर भक्तों को चलना पड़ता है, लेकिन राम के जोश में, राम भक्ति भक्ति में रमे भक्तों को ये सब पैदल की यात्रा भी कहीं ना कहीं रोक नहीं रही है और वो सीधे तौर पर पूरे राममय Ayodhya में दर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। जी मयूरी।
संजय, देखिए वी I P और वी वी I P का भी अब मूवमेंट शुरू हो जाएगा, उसको लेकर तैयारियां किस तरह की खास की जा रही हैं और सुरक्षा के किस तरह के इंतजाम नजर आ रही हैं?
बिल्कुल, मैं बताऊं आपको कि चाहे आम भक्त हो या वी वी I P या जो है वी I P, उन सबके लिए सुरक्षा के खास इंतजाम किए गए हैं।
हम्म
आप देखिए कि जिस तरीके से भक्त हैं यहाँ पर पहुंचे हुए, ये आम भक्त हैं, लेकिन सिक्योरिटी की अगर बात करें तो पूरी तरीके से सिक्योरिटी को लैस रखे गए रखा गया है।
हम्म
आर एफ के जवान तैनात है, पुलिस के जवान तैनात है, पी ए सी के जवान तैनात है और सुरक्षा में कहीं कोई चूक न हो, प्रॉपर करीब तीन जगह चेकिंग की जाती है। कोई भी भक्त अगर रामलला के दर्शन करने जा रहा है तो उसकी तीन जगह पर चेकिंग की जाती है और इसकी चेकिंग के लिए महिला के साथ साथ पुरुष अलग अलग स्कैनर्स लगाए गए हैं, पुरुष जवान तब्दील किए गए हैं। मोबाइल नहीं ले जा सकते, लेदर पर्स नहीं ले जा सकते, लेदर की बेल्ट नहीं ले जा सकते, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं ले जा सकते, सूच के साथ नहीं जा सकते। और मैं बताऊं कि सामने मेरे जो आपको लेन खाली दिख रही होगी, ये लेन उन लोगों के लिए बनाई गई है जिसे फास्ट ट्रैक लेन कहा गया है। इस ये इसकी शुरुआत कल से ही सुबह से ही की गई है। ये फास्ट ट्रैक लेन उन राम भक्तों के लिए है जिनके हाथ में कुछ नहीं है, जो राम लला के मंदिर में प्रतिबंधित सामान है, मोबाइल, गैजेट्स, शूज वगैरह है, किसी प्रकार का कोई प्रसाद नहीं है, तो आप खाली हाथ है सीधे तौर पर जाइए और आपको ये राम जो फास्ट ट्रैक लेन है वो एकदम खाली दिख रही होगी। इसमें किसी प्रकार की रोक नहीं है, केवल आगे जाकर के स्कैनर लगा है, वो एक बार स्कैन करेगा और सीधे रामलला के दर्शन करने के लिए पहुंच जाएंगे। तो ये खास तौर पर लेन बनाई गई है उन भक्तों के लिए जो एकदम खाली हाथ पहुंच रहे हैं और केवल और केवल राम की दर्शन करना चाहते हैं। तो ऐसे में ये लेन उनके लिए बनाई गई है। बात रही वी I P और वी वी I P की, तो उनके लिए पूरी तरीके से गेट ही अलग किए जा रहे हैं। ग्यारह बारह नंबर गेट है जहां पर वी I P और वी वी I P को ले जाया जाएगा और सीधे तौर पर रामलला के दर्शन कराए जाएंगे। और ऐसी सुविधाएं कल जब सी एम Yogi Adityanath ने मैराथन तकरीबन दो घंटे की बैठक की है, तो उस बैठक में जिला प्रशासन के साथ कमिश्नर और तमाम जो पुलिस के आला अधिकारी थे उनके साथ बैठक करने के बाद ये फैसला लिया गया है। जी मयूरी।
बिल्कुल, धन्यवाद संजय हमसे जुड़ने के लिए और तमाम जानकारियों के लिए। और चलिए आगे बढ़ते हैं, खबर दिल्ली से है जहां आठवीं मंजिल से वकील ने छलांग लगाई है। वकील ओम शर्मा ने छत से कूदकर जान दी है। घटना की जानकारी होने पर मौके पर पुलिस पहुंची है। एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ।